तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूं आपके लिए ISF LIMITED का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। जानेंगे हम इस video में इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और इस कंपनी के ऊपर खासकर हमें कुलदीप जी ने वीडियो बनाने के लिए कमेंट किया था। उनका दोस्तों काफ़ी सारे कन्फ्यूजन है इस कंपनी का फंडामेंटल से रिलेटेड, चार्ट पैटर्न, कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, तो वो सारी जानकारियाँ मैं आपको इस video में देने की कोशिश करूंगा। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। तो सबसे पहले हम जानेंगे इस कंपनी का मार्च 2023 का क्वार्टरली रिजल्ट। कभी भी कंपनी अच्छा हो या बुरा हो, कंपनी का फंड क्वार्टरली रिजल्ट देखना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमें अंदाज़ा लग जाता है कि आने वाले दिनों में कंपनी का जो है परफॉर्मेंस कैसा रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे कंपनी को 33% का लॉस हुआ है year on year. Net income में कंपनी लगभग 250% के आसपास इस साल में लॉस पे है। अर्निंग पर शेयर में 300% का कंपनी को लॉस हुआ है। 316% जो है कंपनी को नेट प्रॉफिट मार्जिन पे लॉस हुआ है इस साल में। और यहाँ पे कंपनी को जो है ऑपरेटिंग इनकम में 235% का इस साल में लॉस हुआ है। तो इसका मैं आपको टोटल्स फिगर्स, टोटल्स अमाउंट्स, पूरा का पूरा अमाउंट्स सारी जानकारी देने वाला हूँ। तो हम लोग सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल को पहले समझ लेते हैं। मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। इस कंपनी के बारे में आपको अगर शॉर्टकट में जानकारी दे दूँ कि कंपनी करता क्या है बेसिकली, तो ये कंपनी जो है ये फाइनेंस सेक्टर का एक पेनी स्टॉक्स है। इस वक्त कंपनी का मार्केट कैप आप देख सकते हो 15.9 करोड़ कंपनी का मार्केट कैप है। और करंट शेयर प्राइस कंपनी इस वक्त एक रुपया सड़सठ मतलब वन रुपये सिक्सटी सेवन पैसे पे आ चुका है। और अगर यहाँ पे आप लोएस्ट प्राइस देखेंगे तो इस साल में कंपनी का लोएस्ट प्राइस जो रहा है, लोएस्ट प्राइस रहा एक रुपया संतावन पैसा, लगभग लोएस्ट प्राइस के आसपास है कंपनी जो है इस, इस बार या इस समय। और यहाँ पे हाईएस्ट प्राइस लगाया है कंपनी चार रुपया तेरह पैसा। कंपनी के ऊपर एक जो है यहाँ पे पंप एंड डंप हो चुका था इस कंपनी के ऊपर, तो पंप करके डंप कराया गया है, मैं आपको वो भी जानकारी देने वाला हूँ। तो यहाँ पे हम लोग पहले पूरी जानकारी हासिल कर लेते हैं कंपनी का फंडामेंटल से रिलेटेड। तो इस वक्त बुक वैल्यू है कंपनी का एक रुपया बावन पैसे का है। और यहाँ पे कंपनी जो है इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड आधा परसेंट के आसपास है, zero point forty six percent. Company dividend नहीं देता है। और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर ना के बराबर है zero point zero seven percent. Face value company का एक रुपये का है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इस कंपनी का प्रोस एंड कॉन्स। तो यहाँ पे कंपनी का जो उधारी पे बिजनेस था उसमें इंप्रूवमेंट लाया है। और दूसरा यहाँ पे देख सकते हो company is almost debt free है। और यहाँ पे तीसरा जो stock is trading at one point ten times is book value. तो ये तीनों चीज़ें यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। कंपनी का बुक वैल्यू का नंबर्स भी इस वक्त हमें ठीक ठाक नज़र आ रहा है। बाकी अगर कंपनी का आप सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो ओवरऑल पास्ट फाइव ईयर, बीते पाँच सालों में देखेंगे कंपनी का सेल्स ग्रोथ, तो यहाँ पे साढ़े छः परसेंट के आसपास सेल्स ग्रोथ है, जो कि एवरेज माना जाएगा, नेगेटिव भी नहीं है और पॉजिटिव भी नहीं है, ठीक है, अगर हमारी POINT OF VIEW से देखा जाए तो।
और यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग आप देख सकते हो आधा परसेंट का है प्रोमोटर्स का होल्डिंग, 0.64% प्रोमोटर्स का जो है होल्डिंग है, बाकी सारे होल्डिंग जो है इस कंपनी में पब्लिक का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपको मैं दिखा दूंगा। तो यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स आप देख सकते हो, 3 साल के मुकाबले पे 0.27% का है। और इन 3 सालों में कंपनी ने जो है चालीस फोर्टी वन परसेंट का जो है प्रो-, प्रोमोटर्स ने होल्डिंग्स बेच के लगभग कंपनी से एग्जिट हो चुका है। तो ये थी इस कंपनी का फंडामेंटल। और अगर कंसोलिडेटेड नंबर्स देखा जाए तो इस क्वार्टर में, जून के क्वार्टर में कंपनी को एक्सपेंस हुआ है कितना, 40 लाख का, और सेल हुआ है कितना, 51 लाख का। तो कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में, ये जून का क्वार्टर है दोस्तों, जो हमने शुरुआत में देखा था वो इस क्वार्टर था मार्च का क्वार्टर, तो इसका भी कंपैरिजन करेंगे। तो यहाँ पे इस क्वार्टर में कंपनी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 11 लाख रुपया प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले क्वार्टर में कंपनी जो हमने शुरुआत में रेड रेड देखा था हर चीज़ में, तो यहाँ पे कंपनी को 33 लाख रुपए का लॉस हुआ था। तो फाइनली इस क्वार्टर में कंपनी लॉस को कवर करके जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रॉफिट में आ चुका है। और अगर आप नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट देख सकते हो कंपनी पिछले क्वार्टर में 15 लाख रुपया लॉस पे था, इस क्वार्टर में कंपनी को 1 लाख रुपया जो है प्रॉफिट हुआ है। तो इसका आप नंबर्स देखो, सबसे पहले एक पेनी स्टॉक्स के हिसाब से आप नंबर्स देखो, 1 लाख रुपए का कंपनी को इस क्वार्टर में पूरा का पूरा क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ। दोस्तों इससे ज़्यादा जो है, अब यहाँ पे 1 लाख रुपए देख रहे हो, इससे ज़्यादा जो है हमारे रिटेल इन्वेस्टर महीने में ट्रेडिंग कर देता है। तो इस तरह की कंपनी का जो है आपको नंबर्स देखने को मिल रहा है। तो इस तरह की कंपनियों में आप कितना निवेश करेंगे, तो मैं आपको बताना ज़रूरी है, इसके लिए बता रहा हूँ। किसी भी कंपनी को नीचा दिखाने का हमारा मकसद नहीं है, मैं सिर्फ आपको ये आगाह कर रहा हूँ कि ये पेनी स्टॉक्स है। यहाँ पे अगर कंपनी खुद कंपनी को ही 1 लाख रुपए प्रॉफिट हुआ है पूरे क्वार्टर में, तो आपको यहाँ से मतलब कितना प्रॉफिट हो सकता है इस तरह की कंपनियों पे, और यहाँ पे कितना निवेश करना चाहिए, ये आपके दिमाग में सबसे पहले दिमाग में आनी चाहिए। क्योंकि एक पेनी स्टॉक से इसका तीन, अ, तीन महीने का अगर प्रॉफिट 1 लाख रुपए होता है तो इस कंपनी से आपको कितना प्रॉफिट होगा, 1 लाख रुपए में से पूरी कंपनी पड़ी है, उसके बाद आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा अगर आप निवेश करते हैं तो। तो जिस तरह से कंपनी का अगर आप मार्केट कैप देखेंगे, कंपनी का टोटल प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे, तो उसी हिसाब से आपको निवेश करना चाहिए। क्योंकि अगर किसी कंपनी में अगर 1 लाख रुपए पूरा 3 महीने में प्रॉफिट होता है तो उस कंपनी पे निवेश करना मतलब पैसे, पैसे का जो है पानी में फेंक देने बराबर हो सकता है। ठीक है, ये चीज़ आप दिमाग में रखिए, क्योंकि बहुत ही छोटा कंपनी है और छोटा कंपनी में इस कंपनी पे अगर मेरे POINT OF VIEW से देखा जाए तो इस कंप-, ऐसे कंपनियों में जहाँ पे इतना 1 लाख रुपए का प्रॉफिट होता है ते-, 3 क्वार्टर में, मतलब एक क्वार्टर में, तो यहाँ पे 500 रुपये भी निवेश करना मतलब बहुत बहुत बड़ी बात हो जाता है। तो पेनी स्टॉक्स में कम से कम निवेश किया जा सकता है, ये मेरा कहने का आपका जो है मकसद है। बाकी यहाँ पे इस साल में देखेंगे कंपनी का एक्सपेंस 1.96 करोड़ का एक्सपेंस हुआ है और 1.69 करोड़ का सेल हुआ है। ठीक है, यहाँ पे 27 लाख कंपनी को ईयर ऑन ईयर इस साल में लॉस हुआ है। नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट में कंपनी जो है 20 लाख रुपया लॉस पे है, सॉरी इस साल में।
कंपनी का सेल्स ग्रोथ देख सकते हो पाँच परसेंट छः परसेंट का कुछ खास नहीं है। प्रॉफिट ग्रोथ माइनस पर जा चुका है क्योंकि कंपनी को बीस लाख का लॉस हुआ है। रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स तो है ही नहीं, यहाँ पे जीरो जीरो परसेंट है, वन परसेंट है। और सी ए जी आर भी ओवरऑल एवरेज है, बट इस साल में नेगेटिव है फोर्टी वन परसेंट का। ठीक है, तो पेनी स्टॉक्स का फंडामेंटल देखने का रीज़न होता है, जो मैंने आपको प्रॉफिट एंड लॉस देखते वक्त बताया था, वो चीज़ें दिमाग में रखी जाती है बहुत बार। और पेनी स्टॉक्स में बहुत, क्योंकि पेनी स्टॉक्स बहुत ही रिस्की होता है, तो एकदम क्वालिटी के अच्छे से अच्छा पेनी स्टॉक्स आपको फंडामेंटल चुन के निवेश करना है। इस तरह के शेयर्स पर तो कमी से कम से कम ही निवेश करना है। मैं तो कहूँगा दोस्तों इस तरह से की शेयर से दूरी रहिए, क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट कम और नुकसान ज़्यादा होता है। ठीक है, लाइबिलिटी से अगर देखेंगे 15.64% का लाइबिलिटी है इस वक्त, और यहाँ सॉरी 15.16 करोड़ का लाइबिलिटीज और एसेट में थोड़ा सा इजाफा किया है, तो यहाँ पे एक पॉजिटिव पॉइंट मिलता है कंपनी को। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो 30% के आसपास प्रोमोटर्स के आसपास, प्रोमोटर्स का जो है 2020 के आसपास 30% का होल्डिंग हुआ करता था। आज के टाइम पे 0.64% मतलब आधा परसेंट का होल्डिंग बचा है। पूरा का पूरा जो है प्रोमोटर्स ने पब्लिक को बेच के कंपनी से लगभग निकल चुका है। तो कंपनी का फंडामेंटल आपने देख ही लिया है, बहुत अच्छा नहीं है कंपनी का। पेनी स्टॉक्स के हिसाब से भी मतलब नेगेटिव भी मुझे नज़र आ रहा है, तो आप अपने हिसाब से निवेश कीजिए। अभी दोस्तों इसका थोड़ा वो चार्ट पैटर्न को भी हम लोग एनालाइज कर लेते हैं। तो मैं आपको लेके आ चुका कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। यहाँ पे हम लोग max to max chart pattern देखेंगे, जो जहाँ पे मैं आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें समझाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी लिस्टिंग हुआ, देखा जाए तो 2005 में लिस्टिंग हुआ, 2005 से लेके 2020 हो चुका है, कंपनी उसी रेंज पे बिजनेस किया। ठीक है, 15 साल लगा यहाँ पे कंपनी को एक इस रेंज से बाहर आने के लिए। तो अभी जैसे मान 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 लीजिए यहाँ पे एक रेंज बनाया, उसके बाद अगर फिर से नीचे आता है तो अगर आप 15 साल वेट करना पड़ सकता है तो आप वे, आपको वेट भी करना पड़ सकता है। कंपनी का लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देख के मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो लॉन्ग पेनी स्टॉक्स का चार्ट पैटर्न है आपको ओवर मतलब सबसे ज़्यादा देखेंगे तो गिरावट पे ही नज़र आएगा। कभी ऊपर रहेगा तो ठीक है अप ट्रेंड में, बाकी टाइम आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गिरावट पे ही नज़र आएगा। और बड़े-बड़े मार्केट के क्वालिटी के शेयर्स जो होता है वो हमेशा आपको अप ट्रेंड में ही दिखेगा। कभी किसी रीजन से कोरोना के टाइम जैसे और कुछ रीजन होता है तो उस टाइम पे थोड़ा सा नीचे ज़रूर आता है, बट वो फटाक से रिकवर भी कर लेता है। बट पेनी स्टॉक्स वो उस तरह का जो है यहाँ पे कंपनी पे नहीं रहता है, क्योंकि ये ज़्यादा टाइम गिरावट पे ही रहता है। तो यहाँ पे इसको मार्केट से कोई लेना देना नहीं है, मार्केट में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है उनको मार्केट से कोई लेना देना नहीं है। पेनी स्टॉक्स अपना अलग ही धुन बना के वो अपनी दिशा में चलता है। तो इस तरह से पेनी स्टॉक्स जो है काम करता है।
और यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि इस टाइम पे देखेंगे फरवरी 2021 के आसपास इस शेयर्स पे जो है पंप एंड डंप का स्कीम चालू हुआ है। यहाँ पे क्या है, इस समय पे जो है कुछ फेक यूट्यूबर्स जो है इस कंपनी को लेके फेक न्यूज़ चलाना शुरू किया कि कंपनी का जो शेयर प्राइस है आने वाले दिनों में दो सौ रुपया तीन सौ रुपया ऐसा हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या किया, ऐसा फेक न्यूज़ बना के रिटेल इन्वेस्टर को फंसाया गया, यहाँ पे ज़बरदस्ती खरीदवा गया, ठीक है। यहाँ पे खरीदवा के जो शेयर्स को एकदम वोलेटाइल कर दिया, उसके बाद फिर यहाँ पे डंप कर दिया। जो लोग एडवर्टाइजमेंट करते हैं डेफिनेटली वो लोग यहाँ पे कहीं कहीं पे बाइंग किए रहेंगे, बाई करके बीस पैसे का शेयर्स यहाँ पे बाई करके महंगा बीस रुपया बना देते हैं, बीस तीस रुपया। उसके बाद फिर बीस तीस रुपया होने के बाद वो लोग बेच के कंपनी से निकल जाता है। पर यहाँ पे फंसता कौन है, रिटेल इन्वेस्टर। तो इस तरह से भी इस कंपनी के साथ में I think हुआ था, क्योंकि हमें बहुत सारे ऐसे न्यूज़ जो है यूट्यूब में पढ़ने को मिल रहा था। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे आज आज के दिन 1.20% का रिटर्न दिया है कंपनी ने। Monthly chart, weekly chart pattern देखेंगे तो इस हफ्ते में कंपनी एक सपोर्ट लिया है। अगर ये सपोर्ट देखेंगे तो एक रुपया तिरसठ पैसे पे कंपनी सपोर्ट लिया है। इस सपोर्ट को अगर कंपनी लॉन्ग टर्म से होल्ड करके एक अप ट्रेंड दिखाता है, कुछ इस तरह से चार्ट पैटर्न बनाने के बाद अगर कंपनी ऊपर जाता है तो हो सकता है थोड़ा सा रिकवर कर सके। बाकी यहाँ पे वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे कंपनी आपको सेम दिखेगा, ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्सटी परसेंट का रिटर्न इस महीने में मान के चलते हैं कंपनी को एक सपोर्ट मिला है। और अगर सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न देखेंगे कंपनी जो है बत्तीस परसेंट गिर चुका है इस महीने में। यहाँ पे इन छः महीने में हाईएस्ट रहा ढाई रुपया, ढाई का शेयर गिर के आज एक रुपया सत्तर पैसे पे मिल रहा है। वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे कंपनी जो है फोर्टी सिक्स परसेंट गिर चुका है। यहाँ पे मान के चलते हैं एक साल में इसका हाईएस्ट प्राइस रहा लगभग चार रुपया, तो चार का शेयर गिर के अभी एक रुपया पैंसठ पैसे पे आ चुका है। और इसकी गिरावट जो है लॉन्ग टर्म देखेंगे मैक्स वन ईयर का, तो गिरने का मतलब रुकने का नाम ही नहीं, लगातार गिरावट जारी है इस कंपनी पे। तो गिरते हुए शेयर्स पे कभी भी निवेश नहीं करना चाहिए। गिरता हुआ शेयर्स आने वाले दिनों में और भी गिर सकता है, ऐसा जो है बड़े बड़े इन्वेस्टरों का मानना है। तो ये चीज़ भी आप भी अगर फॉलो करेंगे तो आप प्रॉफिट में रह सकते हैं, क्योंकि बड़े निवेशक कभी झूठ नहीं बोलते हैं। मैक्स टू मैक्स अगर देखेंगे कंपनी साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास जो है रिटर्न पे है। तो अभी इसका पंद्रह साल का चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो अभी जिस प्राइस में कंपनी का शेयर प्राइस मिल रहा है ये भी बहुत महंगा है, ठीक है। सस्ता प्राइस देखेंगे तो आपको यहाँ पे बीस पच्चीस तीस रुपये चालीस पचास पैसे पे भी, सॉरी बीस पच्चीस पैसा या फिर तीस चालीस पैसे पे भी लेंगे तो ठीक ठाक रहेगा। लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे अभी भी शेयर का प्राइस महंगा है, जबकि ये शेयर एकदम तीस रुपये से तीस रुपये बनाया था, तीस का शेयर गिर के यहाँ पे डेढ़ रुपये पे आ चुका है। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी आपको वेट करना चाहिए। मैं तो कहूँगा इस तरह की कंपनियों पे, कंपनियों से दूर रहना चाहिए। अगर आपके पास दोस्तों रिस्क को एनालाइज करने की कैपेबिलिटी है तो ही आप इस तरह के शेयर्स पे निवेश कीजिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए मार्केट में हैं तो आप यहाँ पे निवेश कर सकते हैं। और अगर आप एक नए इन्वेस्टर हैं तो मैं आपको कहूँगा दोस्तों कि आप जो है बड़े मार्केट क्वालिटी के शेयर्स को, शेयर्स पर निवेश कीजिए। अच्छे अच्छे क्वालिटी के, रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, इन्फोसिस हो गया, विप्रो हो गया, इस तरह का शेयर्स जो है मार्केट के जो निफ्टी और सेंसेक्स के हिसाब से चलता है, वहाँ पे गिरावट मिलता है तो वो भी गिरता है, नहीं तो वो ऑल टाइम पे देखेंगे उसका चार्ट पैटर्न आपको अप ट्रेंड पे ही देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे प्रॉफिट भी, प्रॉफिट का भी चांसेस ज़्यादा रहता है, ठीक है, क्योंकि बड़े-बड़े क्वालिटी के शेयर्स में ज़्यादा प्रॉफिट रहने की संभावना रहता है। तो ये थी हमारा POINT OF VIEW इस कंपनी को लेके। आपका क्या POINT OF VIEW है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। और दोस्तों आप हमारे वीडियो को, वीडियोस को जो है एजुकेशन पर्पज़ से देखना, ये कोई बाय और सेल का रिकमेंड नहीं है, सिर्फ हमने एजुकेशन पर्पज़ से बनाया है। हमने अपने जो सब्सक्राइबर को जो कमेंट करते हैं उनके हिसाब से हम लोग उनका रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक अपना POINT OF VIEW रखते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।